नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study 4 win में। और जैसा कि हम लोग संस्कृत के साढ़े तीन सौ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़ को कंप्लीट कर रहे थे, इस सीरीज़ में हमने अपने 300 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस ना देखे हों तो आप लोग वो वीडियोस ज़रूर देखिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके आने वाली हर एक परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और उन लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग संस्कृत को as a second language Tet में और Ctet में सिलेक्ट करते हैं। तो मैं सभी लोगों से यही कहना चाहूँगी कि आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज की सीरीज़ जो हमारी चल रही है साढ़े तीन सौ प्रश्नों की, ये उसका लास्ट वीडियो है। आज हम अपने बचे हुए सभी प्रश्नों को आज डिस्कस करेंगे और ये सीरीज़ हमारी आज कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए अब बिना किसी देरी के हम आज की सीरीज़ को कंप्लीट करते हैं और 300 प्रश्नों तक हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर 301 से स्टार्ट करेंगे। वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर आज की वीडियो का और इस सीरीज़ का आपका 301 क्वेश्चन। ते परिश्रमेण अन्नम, उसके बाद आपका रिक्त स्थान है। इस वाक्य का पूरक है, इसका क्या पूरक है? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्पादयन्ति। ठीक है, ते, ते माने वे, और जब आपकी बहुवचन लग रही है तो आपकी क्रिया भी बहुवचन की लग जाएगी, तो फिर यहाँ पर उत्पादयन्ति हो जाएगा। वे परिश्रम से अन्न उत्पन्न करते हैं, ते परिश्रमेण अन्नम उत्पादयन्ति। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाएगा अवाम वायुयानेन। फिर अब यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पर भी आपको देखिए जैसे आप इंग्लिश में करते हैं कि कर्ता के हिसाब से ही क्रिया लगाती है, यानी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही आप वर्ब यूज़ करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आपको संस्कृत में भी ये चीज़ याद रखनी है, नियमों का ध्यान रखना है। तो अवाम के साथ आपकी जो, जो क्रिया आएगी वो भी आपकी उसी हिसाब से आएगी। ठीक है, तो जैसे होता है अहम आवाम वयम, यानी मैं, हम दोनों और हम सब। ठीक, तो अवाम यहाँ पर आ रहा है यानी हम दोनों, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दोनों के हिसाब से गच्छा वह। ठीक है, मैंने आपको बोला था कि आप धातु रूप और शब्द रूप याद कर लीजिए, क्योंकि उसके बाद ही आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो आप लोग सबसे पहले संस्कृत अगर अच्छी करना चाहते हैं तो उसके लिए आप धातु रूप और शब्द रूप सबसे पहले याद कीजिए, और इससे पहले के वीडियोस में मैं काफ़ी कुछ उसके बारे में डिस्कस कर चुकी हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। छात्रः, रिक्त स्थान सह विद्यालयम गच्छति। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है वो बी राइट हो जाएगा, छात्रेण सह विद्यालयम गच्छति। ठीक है, छात्रों के साथ विद्यालय जाते हैं। नेक्स्ट हो जाएगा आपका क्वेश्चन है, गम धातु लोट लकार प्रथम पुरुष द्विवचन का रूप है। तो देखिए यहाँ पर जैसे मैंने आपको बोला कि शब्द रूप और धातु रूप आप याद कीजिए, तो उसी तरीके से है। अब जब ये आपको याद होगी तभी आप इसका सही आंसर दे पाएंगे और इसका कोई भी उपाय नहीं है। तो ये सीधा सीधा मुझे इसका आंसर आपको बताना होगा। इसका आंसर है गच्छताम। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, क्योंकि आपसे लोट लकार में पूछा जा रहा है और लोट लकार में इसका आंसर गच्छताम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रमा शब्द चतुर्थी एक वचन का रूप है, इनमें से कौन सा है? तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रमाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बालिकायाम पद में प्रयुक्त विभक्ति है, कौन सी विभक्ति है? तो ये है सप्तमी विभक्ति, यानी सप्तमी विभक्ति का प्रयोग बालिकायाम पद में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उनतीस का पर्याय है, यानी उनतीस को संस्कृत में क्या लिखते हैं और संस्कृत गिनती में क्या लिखते हैं? तो संस्कृत गिनती का वीडियो Study 4 win में आपको मिल जाएगा और वहाँ पर आप जाकर देखिए, पूरी गिनती है एक से सौ तक, ट्रिक के माध्यम से बताई है मैंने कि किस तरीके से आप गिनती को लिख सकते हैं, तो आप, आपको वहाँ पर ये भी मिल जाएगा। फिलहाल इस क्वेश्चन को देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा एकोन त्रिंशत। ठीक है, यानी उनतीस, उनतीस का मतलब होता है ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन यानी एकोन त्रिंशत, यानी जो तीस में एक ना हो, और तीस में जब एक ना होगा तो क्या होगा, उनतीस हो जाएगा, एक कम करेंगे तो उनतीस, यानी एकोन त्रिंशत, ठीक, जो एक त्रिंशत ना हो, ठीक है, तीस ना हो, तीस से एक कम, तो ये आपका हो जाएगा। ठीक, क्योंकि त्रिंशत का मीन्स आपका तीस हो जाएगा। ठीक है, और मैंने गिनती में पूरा वहां पर डिस्कस किया है, आप वहां पर देख लीजिएगा इस वीडियो को। ठीक है, द्विशब्द प्रथमा विभक्ति स्त्रीलिंग का रूप है, कौन सा है? ठीक इसी तरीके के प्रश्न आएंगे आपकी परीक्षा में, इतना आप ध्यान जरूर रखिएगा इस चीज़ को, और आप क्वेश्चंस को देखकर ये समझ भी रहे होंगे कि ये क्वेश्चन ऐसे ही Tet में पूछे जाते हैं, तो आप ज़रूर इसको देख लीजिए। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर तीन सौ आठ है जो, उसका आपका आंसर हो जाएगा द्वे। त्रिशब्द प्रथमा विभक्ति पुल्लिंग का रूप, तो त्रिशब्द प्रथमा विभक्ति पुल्लिंग का रूप आपका हो जाएगा त्रयः। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चतुर शब्द नपुंसकलिंग प्रथमा विभक्ति का रूप। तो इसमें देखिए कोई वो नहीं है बताने लायक चीज़, क्योंकि ये आपको याद करनी ही पड़ेंगी। और अगर आप एक, जैसे मैंने पिछले वीडियोस में बोला, एक एकारांत, एक अकारांत, एक उकारांत, इस तरीके से जब आप याद करेंगे तभी आप उसको कोरिलेट करके दूसरे शब्द निकाल पाएंगे। तो एक दो तो आपको याद करने ही पड़ेंगे पूरे पूरे। ठीक है, तो चतुर शब्द का नपुंसकलिंग प्रथमा विभक्ति का रूप आपका हो जाएगा चत्वारि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरि शब्द तृतीय विभक्ति एक वचन का रूप लिखिए। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी हरिणा। शुद्ध वाक्य है, इनमें से शुद्ध वाक्य क्या है, यानी कि किसमें कर्ता के अकॉर्डिंग ही आपकी क्रिया लगी है, ठीक है। तो इसमें आपका जो ऑप्शन है वो है तेन भूयते, ये एकदम शुद्ध है, बाकी सब में जो है वो गलतियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वाक्य है, इसमें भी आपको बताना है शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो इसमें आपका जो ऑप्शन डी है सा अत्ति, ये आपका शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपको शुद्ध वाक्य बताना है और इसमें है आवाम पठावाह, मैंने जैसे ऊपर बताया उसी तरीके से इसमें भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, इसमें आपको बताना है कि इनमें से कौन सा शुद्ध वाक्य है। तो इन चारों में आपका तेन गम्यते ये शुद्ध है, ठीक है। अशुद्ध वाक्य, अब यहाँ पर अभी तक आपसे शुद्ध पूछे जा पूछे जा रहे थे, अब आपसे पूछा जा रहा है कि अशुद्ध वाक्य कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका तेन भूयते ये अशुद्ध है, बाकी सारे सही हैं, ठीक है। भूयते नहीं होता है, भूयते होता है। देखिए यहाँ पर आप सब जगह भूयते देख रहे होंगे, ये आपका अशुद्ध हो गया। साहसती, इसका कर्मवाच्य का प्रयोग बताना है कि कौन सा इसमें प्रयोग किया गया है। तो इसमें जो है तेन हस्यते, ये इसका कर्मवाच्य हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तया भूयते, इसका कृतवाच्य का प्रयोग बताना है। तो इसमें आपका हो जाएगा सा भवती, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है शुद्ध वाक्य, तो इन चारों ऑप्शंस में से शुद्ध वाक्य आपका कौन सा है, तो इसका हो जाएगा तो ग्रहम गक्षतः, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अस्मद शब्द तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप कौन सा है, इनमें से कौन सा है, तो इसमें आपका मया जो शब्द है वो एक वचन का रूप है। युष्मद शब्द षष्ठी एक वचन का रूप कौन सा है, तो इसमें आपका ऑप्शन डी सही आंसर होगा ते। अश्मद शब्द द्वितीय बहुवचन का रूप आपको बताना है, तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा नह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अस्मद शब्द षष्ठी एक वचन का रूप लिखिए, तो इसमें आपका जो ऑप्शन में है वो सही होगा, यानी option B is the right answer में। अगला क्वेश्चन है पृच्छ धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लिखिए, तो इसमें आपका हो जाएगा पृच्छतु। नेक्स्ट है लब धातु विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप इनमें से कौन सा है, तो इसमें है लभे रन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अहम आवाम वयम विद्यालयम गृहे अपश्यम में से यथोचित शब्दों से वाक्य की रचना की गई है, यानी कौन सा वाक्य इन शब्दों के मेल से बनेगा और जो शुद्ध होगा, तो इसमें आपको बताना है। तो आपके सामने चारों ऑप्शन है और इसमें आपका जो ऑप्शन फर्स्ट है वो राइट है, अहम विद्यालयम अपश्यम, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा सा ते प्रणमति गुरो गुरुवे यथोचित शब्दों से बना शुद्ध वाक्य कौन सा होगा, तो इसमें आपका option B is the right answer, सा गुरुवे प्रणमति, ठीक है, वह गुरु को प्रणाम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शुद्ध वाक्य इनमें से आपको बताना है, तो इसमें से आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा तो पठताम।
सात तौ ते वह, वे दोनों, वे सब, तो वे दोनों तौ पठताम, वे दोनों पढ़ते हैं तो तौ पठताम। पिता पुत्रेण स रेलयानेन गृहम आगच्छति में जो करण है वो कौन सा है, इनमें कौन सा करण है, तो आपको बताना है। तो इसमें आपका जो आंसर है वो हो जाएगा रेल यानेन, ठीक है, क्योंकि कर्ता ने कर्म को करण से, तो करण से के अर्थ में यानी किस से, ठीक, किस से आ रहे हैं, पिता पुत्र के साथ रेलयान से घर आते हैं, तो किस से आ रहे हैं, रेलयान से, तो किसमें करण कारक लग रहा है, रेलयानेन में। आपको बताना है करण किसमें, रेलयान में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वृक्षात पत्राणि पतंती, इस वाक्य में अपादान संज्ञक क्या है, तो इस वाक्य में आपका वृक्षात जो है वो अपादान संज्ञक है, क्योंकि पेड़ से पत्ते गिरते हैं, किस से गिर रहे हैं, किस से अलग होने का अर्थ हो रहा है, अपादान कारक पंचमी विभक्ति अलग होने के अर्थ में। तो वृक्षात किस से गिर रहे हैं, वृक्ष से गिर रहे हैं ना, तो वृक्षात पत्राणि पतंती, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वस्मिन् शरीरे आत्मा अस्ति, ठीक है, इस वाक्य में आपको अधिकरण कारक बताना है, तो इसमें आपका अधिकरण कारक क्या हो जाएगा, शरीर हो जाएगा, क्योंकि जब आप पढ़ते हैं कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध काकी के नानी ने अधिकरण में पे पर ऊपर, ठीक है, में पे पर ऊपर इतने वर्ड्स अगर आ रहे हैं आपके, इन शब्दों का प्रयोग हो रहा है, तो वहां पर आपका अधिकरण कारक हो जाएगा। तो शरीर में आत्मा, किसमें आत्मा है, शरीर में है ना, शरीर में, और मैंने क्या बताया अधिकरण में, में पे पर ऊपर, ये वर्ड्स अगर आ रहे हैं तो शरीर में, में वर्ड किसमें आ रहा है, शरीर में, तो कहाँ, कौन सा आपका ऑप्शन होगा, शरीर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका रामाय नमः में चतुर्थी का कारण है। रामाय नमः में चतुर्थी विभक्ति का कारण आपको बताना है कि क्यों, क्यों चतुर्थी विभक्ति यहाँ पर लग रही है, तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है सी, वो आपका सही हो जाएगा, यानी किसमें चतुर्थी है, नमः में, ठीक है, नमः में आपकी चतुर्थी है। नश धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बताइए तो नश्यते हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अहम गीताम पठामी का कर्मवाच्य प्रयोग है, तो अहम गीताम पठामी इसका अगर कर्मवाच्य आप बनाते हैं तो ये हो जाएगा मया गीता पठ्यते, ठीक है, मया गीता पठ्यते। फिर है सीतया मृगा दृश्यते, इसका कृतवाच्य बताना है। कृतवाच्य में इसका क्या रूप होगा, तो इसका होगा सीता मृगम पश्यति, ठीक है, सीता मृगम पश्यति। नेक्स्ट क्वेश्चन है सा रोदति, इसका भाववाच्य आपको बताना है। शा रोदति तो इसका हो जाएगा तेन रुद्यते, ठीक। राम के द्वारा दूध पिया जाता है, इसका सही अनुवाद बताना है संस्कृत में, तो इसका हो जाएगा रामेण दुग्धम पीयते। नेक्स्ट क्वेश्चन है बालका अत्र पठनाय आगच्छतः, इस वाक्य में अशुद्ध पद कौन सा है? जैसे आप इंग्लिश में आ, होता है ना फाइंड द एरर या फिर इनकरेक्ट पोर्शंस आपसे पूछ दिए जाते हैं ऑब्लिक ऑब्लिक लगा के कि कौन सा पोर्शन, इसी तरीके से यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सा जो शब्द है वो अशुद्ध है बताना है, बाकी सारी चीज़ें सही हैं। तो इसमें आपका जो अशुद्ध पद है वो है आकक्षता, ठीक है, आकक्षता यहाँ नहीं लगेगा क्योंकि बालिका है। तो आपको यही चीज़ें ध्यान रखनी है कि एक वचन है, बहुवचन है, द्विवचन है, क्या है कैसा है, उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो क्रिया है वो लगेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अस्माकं देशे फिर रिक्त स्थान समस्या संति, इस वाक्य का क्या पूरक होगा? तो इस वाक्य का पूरक होगा का, ठीक है, कहा नहीं होगा, ठीक है, का होगा, उसमें विसर्ग हैं, ठीक है। स्वच्छम फिर रिक्त स्थान सर्वदा सुखम भवति, इस वाक्य का पूरक पद बताइए। तो स्वच्छम जलम सर्वथा सुखदम भवति, ठीक है, जलम आएगा, याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शुद्ध वाक्य, इसमें भी आपको बताना है अगले क्वेश्चन में कि इनमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है। तो इसमें आपका शुद्ध वाक्य होगा ऑप्शन डी, एका शोभना बालिका नृत्यति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी शुद्ध वाक्य आपको बताना है कि जो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं उसमें से आपका शुद्ध क्या है। तो सा नद्याम स्नाति, जगत शब्द षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप लिखना है, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जगतः, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मधु शब्द चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप लिखिए, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा मधु ने, मधुने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, नी धातु लंगलकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप बताइए, तो इनमें से कौन सा होगा नी धातु में? तो इसमें आपका जो ऑप्शन डी है वो आपका सही आंसर है अनयः। अस धातु लोट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप बताइए, कौन सा रूप होगा? तो इसका आपका होगा असाम, ठीक है, अस धातु का होगा असाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सह बालिका गंगा विहरति उद्याने जनान, इन पदों से बना शुद्ध वाक्य कौन सा होगा? तो इन पदों से बना हुआ शुद्ध वाक्य होगा सह बालिका विहरति, ठीक है, सह बालिका विहरति। और आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन, साथ ही साथ आपकी जो महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज चल रही थी उसका भी लास्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वाक्य है, कौन सा शुद्ध वाक्य है आपको बताना है। तो देखिए ये रहे आपके सामने चारों ऑप्शंस और इसमें से आपको शुद्ध वाक्य बताना है। तो इसमें से आपका जो ऑप्शन सी है वो शुद्ध है, वृक्षेषु खगः कूजन्ति, ठीक, वृक्षेषु खगः कूजन्ति। तो ये थी आपकी महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज जो आज कंप्लीट हुई। अब हम इसके आगे अन्य महत्वपूर्ण टॉपिक्स को लेंगे, साथ ही साथ अपने संस्कृत का और भी जो मैंने वीडियोस बनाए हैं, जैसे माहेश्वर सूत्र है, प्रत्याहार है, संस्कृत गिनती है, और भी बहुत सारे टॉपिक हैं, जैसे पशु पक्षियों के नाम हैं, फल मेवाओं के नाम हैं, ये अक्सर संस्कृत में पूछ लिए जाते हैं, वो भी वीडियोस आपको मिलेंगे हमारे चैनल पर। साथ ही साथ ये जो क्वेश्चंस की सीरीज़ थी ये भी हमारी चल रही थी। अब हमारे गद्य पद्य के वीडियो भी आएंगे कि गद्य पद्य को आपको किस तरीके से सॉल्व करना है, तो मैं कुछ आपको उसमें भी हेल्प कर दूंगी कि किस तरीके से आप अच्छे स्कोर कर सकते हैं गद्य पद्य में। तो ये तो सीरीज़ आपकी यहीं पे कंप्लीट होती है। प्लीज़ अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। और अगर आपको हमारे नोट्स चाहिए हैं तो हमारा नंबर है 9496369356। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके हमारे नोट्स हमसे प्राप्त कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और अच्छा कर सकते हैं। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में एक अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।